Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे MTAR technologies के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। MTAR technologies के बारे में अगर देखोगे तो यहाँ पे कंपनी मेनली आपकी डिफेंस में और एरोस्पेस सेक्टर के अंदर यहाँ पे काम करती है। अब यहाँ पे पिछले कुछ समय में अगर देखा जाए तो हम लोग को कंपनी के स्टॉक प्राइस के अंदर थोड़ा बहुत गिरावट देखने के लिए मिलेगी और इसका मेन रीज़न हमसे पूछोगे तो यहाँ पे ऑपरेटिंग लेवरेज के रिडक्शन का है। ऑपरेटिंग लेवरेज रिडक्शन मतलब होता यह है कि जब ऑपरेटिंग लेवरेज आपका कम हो जाता है तो हर बार जो एक रुपए का आप लोग रेवेन्यू लेके आते हो उस पर कॉस्ट इतना बढ़ जाता है कि आपका उस रेवेन्यू पे इनकम आपकी कम हो जाती है। तो एक तरह से यहाँ पे ऑपरेटिंग मार्जिन्स जो है, जिसको हम लोग एबिटा मार्जिन्स या ऑपरेटिंग मार्जिन्स कहते हैं, वो यहाँ पे कम हो जाता है, जिसके चलते यहाँ पे अभी आपको यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ कम होते नजर आएगी और स्टॉक की पी बढ़ते नजर आएगी। तो कंपनी की प्राइस बढ़ी नहीं है लेकिन स्टॉक की पी बढ़ गई है, क्योंकि प्राइस मोर और लेस उसी लेवल पे रह गई है और कंपनी की प्रॉफिट उसके कंपैरिजन में ज़्यादा गिर गई है। तो जब ऐसा होता है तो स्टॉक की पी अपने आप ज़्यादा हो जाती है, कंपनी हम लोग को महंगी नज़र आने लगती है और एक तरह से वैल्यूएशन अट्रैक्शन जो होता है कंपनी से वो चला जाता है। बट कंपनी का ये मानना है कि कंपनी आने वाले जो इस साल का, इस फाइनेंशियल ईयर का सेकंड हाफ है, उसमें ये चीज़ इंप्रूव कर पाएगी और दोबारा से अपना ये नॉर्मल मार्जिन जो इनकी 25-30% के बीच में होती है, 30% नहीं 30% के नीचे रहती है, बट फिर भी 25% के आसपास ही रहती है। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे 29%, 27% यूजुअली इसी के आसपास आपको देखने के लिए मिलेगी। लेकिन मार्च 2024 का अगर ईयरली रिजल्ट देखोगे तो यहाँ पे 19% पे मार्जिन आ गई है। इसके अलावा भी अगर देखा जाए तो कंपनी के पास काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे हम लोग को नज़र आ रही हैं और साथ ही साथ अगर देखा जाए तो जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होने वाला है यूएस में, उसके बाद भी वहाँ पे अगर देखा जाए तो पॉलिसी चेंजेस से कंपनी को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है। आगे फर्दर अगर देखा जाए तो कंपनी न्यूक्लियर सेगमेंट के अंदर भी है। अब न्यूक्लियर वॉरफेयर के अंदर नहीं, मतलब ऐसे कोई मिसाइल्स वगैरह नहीं बना रही है। मेनली यहाँ पे न्यूक्लियर आपका जो क्लीन एनर्जी से रिलेटेड फैक्टर होते हैं वहाँ पे उससे रिलेटेड है और उसमें अगर देखा जाए, अगर कंपनी बिजनेस करती है तो हम लोग को एक अच्छा खासा मतलब देखने के लिए मिल सकता है। और अगर देखा जाए तो न्यूक्लियर की जब हम लोग बात कर रहे हैं तो न्यूक्लियर सेगमेंट भी हमारा ग्रो कर रहा है। जैसे आज हम लोग को एक न्यूज़ देखने के लिए मिली थी कि न्यूक्लियर मिसाइल्स की जब बात की जाती है तो उसके नंबर्स भी हमारे वॉरहेड्स के अब बढ़ चुके हैं, 160 से 172 के आसपास हो गए हैं। तो वॉरहेड्स के अंदर डायरेक्टली कंपनी का बिजनेस नहीं है, बट कहीं ना कहीं उसको भी रिपेयरिंग की जरूरत पड़ती है, उसको भी मेंटेन करना पड़ता है। तो मेंटेनेंस में कहीं ना कहीं कंपनी का थोड़ा बहुत बिजनेस बढ़ सकता है। अब ये देखने वाली बात होगी कि होता है कि नहीं होता है, क्योंकि अराउंड एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि आने वाले समय में थ्री बिलियन डॉलर्स का यहाँ पे खर्चा हो सकता है सिर्फ हम लोग को अपनी न्यूक्लियर मिसाइल्स मेंटेन करने के लिए। और उसके साथ साथ यहाँ पे अगर देखा जाए तो क्लीन एनर्जी का भी बहुत ज़्यादा आजकल का स्कोप है, ऑल्दो यहाँ पे मेनली फोकस हम लोग सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी पे कर रहे हैं, बट बिना न्यूक्लियर पावर्स के हमें लगता नहीं कि कुछ यहाँ पे खास हो सकता है।
और शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की अगर बात की जाए तो प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे 50% से घट के 37% पे आई है। एफ आई की होल्डिंग यहाँ पे बढ़ी है, डी आई की होल्डिंग थोड़ी सी कम हुई है। एक पॉजिटिव फैक्टर कंपनी का और है कि अब यहाँ पर रिसीवेबल जो पिछले 4 साल से नेगेटिव चल रहे थे 2024 में पॉजिटिव हो चुके हैं, तो अभी के लिए फिलहाल हमें ये अच्छा लग रहा है और कोई बहुत ज़्यादा अब यहाँ पे डाउन साइड हमें कंपनी के अंदर और नहीं नजर आता है। अब यहाँ पे कंपनी की अगर शेयर प्राइस की बात की जाए तो शेयर प्राइस थोड़ा सा यहाँ पे आप लोग देखोगे तो काफ़ी लंबा कंसोलिडेट कर चुका है ऑलरेडी, और यहाँ से अगर आपको अपसाइड मोमेंटम एक्सपेक्ट करना है तो आप लोग यहाँ पे 2199 या 2200 के ऊपर आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे कोई मेजर डाउनसाइड नहीं है, कंपनी हमें लगता है कि थोड़ा बहुत साइडवेज मार्केट में और समय यहाँ पे बिता सकती है, बट कोई मेजर हम लोग को डाउनसाइड नजर नहीं आ रहा है क्योंकि ये बेस बना चुका है और इस बेस के बाद यहाँ पे अगर देखोगे तो ये करंटली थोड़ा सा हम लोग को इस प्राइस के ऊपर नजर आएगा। मतलब अगर ये वाला अगर आप लोग देखो ये बॉटम जो है कंपेरेटिवली इस बॉटम से काफी ज्यादा नीचे है, तो यहाँ पे अगर प्राइस इसको ब्रेक नहीं कर रहा है तो मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पे बायर्स अभी भी बैठे हुए हैं लॉन्ग टर्म वाले, तो यहाँ से आपको बहुत ज़्यादा डाउन साइड नजर नहीं आएगा। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए आपको यहाँ पे अगर लेना है तो स्टॉक के अंदर निवेश करने का आप लोग सोच सकते हो, ऑल्दो रिकमेंडेशन नहीं है यहाँ पे, आप लोगों को थोड़ा सा अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी जानकारी लेनी होगी, तो किसी भी तरह का डिसीजन लेने से पहले एक बार ज़रूर कंसल्ट करिएगा उनसे। अभी यहाँ पे अगर देखा जाए तो इन वाले लेवल्स के ऊपर आप लोग को यहाँ पे थोड़ा सा रेजिस्टेंस देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पे two thirty five, two thousand three hundred fifty से टू थाउजेंड फोर हंड्रेड ट्वेंटी वाले लेवल्स के आसपास का, और फिर आपका अल्टीमेट टारगेट यहाँ पे आप लोग का 2860 तक का हो सकता है। और अगर लंबे टाइम के लिए अगर बात, बात कर रहे हैं हम लोग को यहाँ पे तो ये टारगेट लेने का कोई मतलब नहीं। लंबे टर्म, लंबे टर्म का मतलब होता है कि 5 साल 6 साल और उस दौरान कंपनी जितना ग्रो करेगी आपको उतनी ही रिटर्न मिलेगी। वहाँ पे आपको प्राइस टारगेट एक हम यहाँ पे नहीं बता सकते हैं। बहुत से लोग लॉन्ग टर्म के लिए भी टारगेट पूछते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए कोई टारगेट नहीं होता है। लॉन्ग टर्म में आप लोगों को देखना होता है कि वैल्यू कब कंपनी कंप्लीट कर चुकी है। आपको जब लगता है कि कंपनी और वैल्यू नहीं प्रोवाइड कर सकती है या यहाँ पे कंपनी का बिजनेस और उतनी तेजी से नहीं ग्रो करेगा, तब वो एक समय होता है कि कंपनी से आप लोग एग्जिट कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। लॉन्ग टर्म के लिए कभी भी अगर कोई टारगेट बता रहा है कि पचास रुपये पे लेकर सौ रुपये पे बेच देना, ये कर देना, वो कर देना, तो एक तरह से ट्रेड ही हुई वो। अभी यहाँ पे अगर लॉन्ग टर्म के लिए बात कर रहे हो आप, तो कभी भी हमेशा भी जब भी लॉन्ग टर्म की बात किया जाए तो एक ग्रोथ अपॉर्चुनिटी और आपका एक वो देखना होता है कि कंपनी वैल्यू कब यहाँ पे प्रोवाइड कर चुकी है, मतलब और ज़्यादा ग्रोथ यहाँ पे, यहाँ पे जब नहीं मिले तब आप लोग वहाँ से एग्जिट कर सकते हो। अभी फिलहाल इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना। Okay bye.